हेलो प्यारे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप? चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आपने ऊपर हेडिंग में पढ़ा ही है, आज हम कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। जहांगीर जस चंद्रिका के रचयिता कौन है? जहांगीर जस चंद्रिका के रचयिता हैं केशवदास जी। सूफी कवियों की काव्यधारा क्या है? काव्य भाषा क्या है? अवधी भाषा। सेम भाषा तुलसीदास जी की भी है। सूफी कवियों की जो काव्य भाषा है वो ग्रामीण अवधि है और तुलसीदास जी की शुद्ध साहित्यिक संस्कृत निष्ठ अवधि है। सूफी कवियों का काव्य रूप कैसा है? प्रबंध काव्य लिखे उन्होंने ज़्यादातर, जैसे कि आपको पता है मृगावती कुतुबन की है, पद्मावत है। अच्छा, पद्मावत में कितने खंड हैं? सत्तावन। पद्मावत में खंड हैं वो है सत्तावन। पद्मावत का मूल प्रतिपाद्य क्या है? प्रेम की व्यंजना। रीति काल के किस कवि को कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है? तो आंसर है केशवदास जी। लोग हैं लागी कवित बनावत, मोही तो मेरे कवित बनावत, इस पंक्ति को किसने लिखा है? घनानंद जी ने। लोग लागी हैं कवित बनावत, में मोही तो मेरे कवित बनावत, पंक्तियां हैं घनानंद जी की। बिहारी सतसई में कुल कितने दोहे हैं? सात सौ तेरह। शिवराज भूषण शिवा बावनी छत्रसाल दशक के रचयिता कौन है? भूषण जी। गिरधर कविराय किस छंद के लिए प्रसिद्ध हैं? कुंडलियां छंद। गिरधर कविराय जी की कुंडलियां हैं ज़्यादा। बिहारी सतसई के रचयिता बिहारी हैं, जिसमें सात सौ तेरह दोहे हैं, ये आपको पता है। उत्तर मध्य काल को श्रृंगार काल किसने नाम दिया? विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी ने। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। किसी एक ऐतिहासिक उपन्यास का नाम बताइए। तो ऐतिहासिक उपन्यासकार हमें पता है वृंदावन लाल वर्मा जी हैं, फिर भी अगर एक नाम लें तो वैशाली की नगरवधू। विनय शतक किसकी रचना है? तोष। विनय शतक किसकी रचना है? तोष। लेकिन आपने ध्यान रखना है विनय पत्रिका जो कलयुग से मुक्ति पाने के लिए राम जी के दरबार में अर्जी पेश की गई थी वो तुलसीदास जी द्वारा है। ठीक है, विनय पत्रिका की भाषा क्या है? ब्रज भाषा। और विनय शतक तोष। प्रगति काव्य की एक प्रमुख विशेषता बताइए। साम्यवादी विचारधारा का गुणगान, मतलब सबको समान किया जाए, मार्क्सवाद पर आधारित। रीतिकाल को कलाकाल किसने कहा? डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल। डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल। भक्ति काल को सर्वप्रथम स्वर्ण युग किसने कहा था? भक्ति काल को सर्वप्रथम स्वर्ण युग वैसे डॉक्टर ग्रियर्सन जी ने कहा था, लेकिन डॉक्टर श्याम सुंदर दास जी का नाम बहुत आता है। तुलसीदास के अतिरिक्त किसी एक राम कवि का नाम बताइए। अग्रदास जी, जिन्होंने आगे रसिक भाव अग्र अली लिखा था, सॉरी। रीझ है सुकवि तो कविताई, न तो राधा कन्हाई सुमिरन को बहाना है। यहाँ ये पंक्तियाँ किसकी हैं? तो भिखारी दास जी की हैं। वैसे तो इन पंक्तियों का ज़्यादा अच्छा अर्थ नहीं है। अगर आप भक्त कवि हैं तो आपको भक्ति करनी चाहिए। किसी कविता को या कवि को या विद्वानों को रिझाने का प्रस्ताव नहीं होना चाहिए उसमें। लेकिन रीतिकाल तो सारा ही ऐसा है, पूजा कविताएं की हैं राधा कृष्ण की भक्ति के बहाने, है ना। तो चलिए आगे चलते हैं। आधुनिक हिंदी साहित्य का आरंभ वर्ष कौन सा माना जाता है? 1850 ईस्वी। छायावाद को स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह किसने कहा? छायावाद को स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह डॉक्टर नगेंद्र जी ने कहा। उन्होंने कहा स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह ही छायावाद का आधार है। हाँ, एक बात और है, महादेवी वर्मा जी ने भी एक पंक्ति कही है कि छायावाद स्थूल की प्रतिक्रिया में उत्पन्न हुआ है, अतः स्थूल को उसी रूप में स्वीकार करना उसके लिए असंभव न हुआ, परंतु उनकी सौंदर्य दृष्टि स्थूल के आधार पर नहीं, यह कहना स्थूल की परिभाषा को संकीर्ण कर देना है। उसने जीवन के इतिवृत्तात्मक, इतिवृत्तात्मक मतलब स्टोरी से रिलेटेड यथार्थ चित्र नहीं दिए, क्योंकि वह स्थूल से उत्पन्न सूक्ष्म सौंदर्य सत्ता की प्रतिक्रिया थी। तो ये भी मिलती जुलती है, लेकिन उसकी व्याख्या और उसकी और ज़्यादा विश्लेषण करके उन्होंने कहा है, लेकिन मेनली ये किसकी बात मानी जाती है? डॉक्टर नगेंद्र जी की। हाँ, अगर रामचंद्र शुक्ल जी की बात करें तो वो कहते हैं छायावाद का शब्द का प्रयोग दो अर्थों में समझना चाहिए, एक रहस्यवाद के अर्थ में और दूसरा आ, दूसरा प्रयोग काव्य शैली या पद्धति के व्यापक अर्थ में। रहस्यवाद जैसे कबीरदास में था, ऐसा ही भक्तिकालीन और कवियों में भी था, ऐसा ही छायावादी कवियों में भी है। और दूसरा काव्य शैली या पद्धति के व्यापक अर्थ में कि उनकी काव्य शैली इस तरह की है, ठीक है। और रामकुमार वर्मा जी की बात करें तो छायावाद वास्तव में हृदय की एक अनुभूति है, वह भौतिक संसार के क्रोड में, क्रोड मतलब उसकी गोद में प्रवेश कर अनंत जीवन के तत्व ग्रहण करता है और उसे हमारे वास्तविक जीवन से जोड़कर हृदय में जीवन के प्रति एक गहरी संवेदना और आशावाद प्रदान करता है। क्लियर यहाँ तक? अब आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा किसने दी? तो आचार्य शुक्ल ने। हमने हिंदी साहित्य के इतिहास में जब पढ़ा था तो आपको ध्यान होगा उन्होंने क्या बताया था कि प्रवृत्ति के आधार पर आधुनिक काल भारतेंदु युग से शुरू होता है और गद्य काल की स्टार्टिंग हुई। प्रयोगवादी काव्य धारा का प्रवर्तक किसे माना जाता है? अज्ञेय जी को। साथ में उन्होंने तार सप्तक शुरू किया। कब से शुरू किया? उन्नीस सौ तिरालीस में। अगर हम तार सप्तक को देखें तो उसमें सात कवि हैं और सात साल के बाद यानी कि तिरालीस जी कर दीजिए तो इक्यावन में दूसरा सप्तक। हाँ, कुछ तार सप्तक और प्रथम सप्तक को सेम मान लेते हैं, वो बात सेम आप मान लीजिए, लेकिन प्रथम सप्तक कुछ नहीं था, दूसरा सप्तक जरूर निकला था, लेकिन पहले को तार सप्तक ही कहा जाता है, जो कि उन्नीस सौ तिरालीस में पहली बार निकाला गया था। इसमें सात ही कवि थे। अगर आपको इसकी डिटेल चाहिए तो आपको डिटेल बहुत अच्छे से मेरे पास प्रिपेयर्ड है, आप अगर फीडबैक में कहेंगे तो मैं आपको सेम की सेम एक नई क्लास में आपको बताऊंगी, नेक्स्ट में ही बता दूंगी।
बस आपका थोड़ा सा अगर इंटरेस्ट हो तो मुझे एक फीडबैक दे देना, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देना। रंगभूमि पर लेखक क्लियर ही है, प्रेमचंद जी, चंद्रधर शर्मा गुलेरी की तीन कहानियाँ कौन सी हैं? उसने कहा था सुखमय जीवन और बुद्धू का कांटा। हिंदी का पहला समाचार पत्र हमें पता ही है, उदंत मार्तंड। नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना वर्ष अठारह सौ तिरानवे। उस कवि का बताइए केवल रचना के बल पर ही हिंदी साहित्य में अमर, एक रचना के बल पर ही आ, हिंदी साहित्य में अमर हो गया, वो है बिहारी जी। उन्होंने लिखा बिहारी सतसई। अच्छा, ऐसे ही और भी हैं। चांद का मुंह टेढ़ा है किसकी रचना है? मुक्तिबोध जी की। आधुनिक काल को नवीन काल का नाम किसने दिया? बाबू गुलाब राय। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है। द्विवेदी युग का नामकरण किस साहित्य के साहित्यकार के नाम के आधार पर हुआ? तो वो है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने संपा सरस्वती के संपादन का कार्यभार कब संभाला? 1903 में। वैसे पत्रिका शुरू हो गई थी 1900 में। सरस्वती के प्रकाशक कौन थे? चिंतामणि घोष। काशी नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना अठारह सौ तिरानवे में। किस कवि को राष्ट्र कवि की उपाधि सबसे पहले मिली? मैथिली शरण गुप्त जी को, और दिनकर जी को मिली थी बाद में। तो दिनकर जी को भी राष्ट्र कवि माना जाता है, लेकिन वो मैथिली शरण गुप्त जी को अपना एक तरह से इस मामले में अपना गुरु भी मानते हैं। निर्मल वर्मा के किसी एक उपन्यास लालटीन की छत, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन कब से कब तक रखा? जब से द्विवेदी युग माना जाता है, यानी कि 1903 से 1920 तक। 11 वर्ष का समय जो कि हिंदी की आरंभिक कहानियों में माना जाता है। ये किसकी रचना है? रामचंद्र शुक्ल जी की। किस लेखक अथवा लेखिका का उपनाम बंग महिला है? बंग महिला है राजेंद्र बाला घोष जी का नाम, और उनकी जो रचना है वो है ढुलाई वाली। ठीक है। किस सॉरी प्रेमचंद जी का जन्म कब हुआ? 1880 ईस्वी में बनारस में लमही नामक ग्राम में। शिव शंभू का चिट्ठा के व्यंग्य लेख किसको आधार बनाकर लिखे गए हैं? लॉर्ड कर्जन को। उनको व्यंग्य का आधार बनाया गया था, कई जगह उनका मजाक भी उड़ाया गया बहुत अच्छे से। क्या हरिवंश राय बच्चन ने भी आत्मकथा लिखी थी? जी हाँ, लिखी थी, बहुत डिटेल में लिखी थी, अलग अलग पार्ट्स में लिखी थी। नीड़ का निर्माण, फिर क्या भूलूं क्या याद करूं, कामायनी में कुल कितने सर्ग हैं? पंद्रह सर्ग हैं, चिंता से शुरू होकर आनंद तक हैं। पंत जी की पहली कविता कौन सी है? गिरजे का घंटा, याद कर लीजिए, इसे बहुत बार आता है पंत जी की प्रथम कविता, अदरवाइज ये उसमें भी दे देते हैं क्रम में, तो जब पहली गिरजे का घंटा है हमें पता ही है तो फर्स्ट नंबर पे वही आएगी। निराला जी की कौन सी कविता शोक गीत मानी जाती है? सरोज स्मृति शोक गीत मानी जाती है और सबसे लंबी कविता भी मानी जाती है। दिक जीवन जो पाता ही आया है विरोध, दिख साधन जिसके लिए सदा ही किया शोध। ये काव्य रचनियों रचना की पंक्तियाँ किसकी हैं? किसकी हैं तो निराला जी की, और किससे ली गई हैं तो राम की शक्ति पूजा से, जो कृतिवासी रामायण यानी कि कृतिवास जी की रामायण के आधार पर है, जो कि बंगला में है, और इसमें राम की शक्ति पूजा की हुई है। वो भी बंगाल से थे क्योंकि वहाँ पर देवी की पूजा होती है, उस आधार पर ये लिखी गई है। और इसकी स्टोरी में भी यही है कि राम जी बहुत परेशान हो जाते हैं और फिर वो सात दिन के लिए युद्ध छोड़कर देवी की उपासना करते हैं। ये सब स्टोरी है, बहुत अच्छी है। प्रेमचंद जी का अधूरा उपन्यास कौन सा है? मंगलसूत्र। महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस काव्य पर मिला? यामा। निहार, रश्मि, नीरजा, दीपशिखा, सांध्यगीत, दीपशिखा, यामा। तो यामा पर ये क्रम बताया मैंने आपको इनकी रचनाओं का। कामायनी के रचयिता कौन है? जयशंकर प्रसाद। खुल गए छंद के बंध किसकी पंक्ति है? ये पंक्ति है पंत जी की। छायावाद विलायती अभिव्यंजन वाद का विलायती संस्करण है। विलायती नाम से आप याद रख लीजिए शुक्ल, ठीक है। ये पंक्ति और किसी ने नहीं कही है, शुक्ल जी ने कही है। किस आलोचक ने साकेत को जीवनवादी काव्य कहा है? तो नगेंद्र जी ने। साकेत को जीवनवादी काव्य किसने कहा है? नगेंद्र। उसके बाद है भारत हिंदी की प्रथम एकांकी किसे माना जाता है? बादल की मृत्यु रामकुमार वर्मा जी ने लिखी। गोदान का कौन सा पात्र प्रेमचंद के प्रगतिशील विचारों का वाहक है? तो प्रोफेसर मेहता, क्योंकि उन्होंने दो तीन बारी मिस मालती के कहने पर या वैसे भी कॉलेज में और गर्ल्स के से रिलेटेड आधुनिक नारी से संबंधित बहुत से ऐसे लेक्चर दिए थे जिनमें क्लियर दिख रहा है कि वो प्रेमचंद जी के विचार हैं। साहित्य लहरी किसकी रचना है? सूरदास जी की। इसमें कुछ ऐसे पद भी हैं जिनको कुछ ऐसे दोहे भी हैं जिनको पढ़कर ऐसे लगता है पद को पढ़कर कि शायद ये सूरदास के नहीं होंगे, श्रृंगार वर्णन उसमें है इसलिए। रामदास की हत्या किसकी कविता है? रघुवीर सहाय। चिंतामणि किसके निबंधों का संग्रह है? पता ही है, रामचंद्र शुक्ल जी का। संसद से सड़क तक किसका काव्य संकलन है? सुदामा पांडे धूमिल। साय में धूप किसका गजल संग्रह है? दुष्यंत कुमार। रामचरितमानस महाकाव्य की रचना का श्री गणेश हुआ उन पंद्रह सौ चौहत्तर में। आदिकाल के एक अन्य नाम बताओ, वीर गाथा काल। शुक्ल जी ने बारह पुस्तकों के आधार पर, जो कि रासो साहित्य है, उसके आधार पर इसका नाम वीर गाथा काल कहा। संदेश रासक के लेखक अब्दुल रहमान। किसी एक प्रसिद्ध सिद्ध कवि सरहप्पा, जो कि राहुल सांकृत्यायन ने पहले रचनाकार माने हैं। किसी एक नाथ कवि का नाम बताइए, गोरखनाथ जी, मत्स्येंद्र नाथ जी, बहुत से हैं। गीतिकाल का श्रृंग को श्रृंगार काल किसने कहा? सॉरी, ये क्वेश्चन होना चाहिए कि रीति काल को श्रृंगार काल किसने कहा? तो भागीरथ मिश्र जी ने। किसी एक ऐतिहासिक महाकाव्य का नाम बताइए, तो पद्मावत, जो कि किसने लिखा है? मलिक मोहम्मद जायसी जी ने। ग्रामीण अवधि भाषा में गुरु ग्रंथ सॉरी <laughs> श्री गुरु ग्रंथ साहिब के संपादक कौन थे? गुरु अर्जुन देव। जहाज का पंछी ग्रंथ किस विधा का नाम, किस विधा का है? उपन्यास है। और एक सूरदास जी ने भी कहा है, मेरो मन कहाँ अनंत सुख पावे, जैसे उड़ी जहाज को पंछी फिरी जहाज पर आवे। क्लियर है?
अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, प्लीज़ इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। जो वीडियो के नीचे का लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है वो बिल्कुल पूरी तरह से फ्री है और साथ में सब्सक्राइब करने के बाद घंटी भी दबा दें ताकि हमारे आने वाले वीडियोस का आपको सबसे पहले पता चल सके। और प्लीज़ प्लीज़ अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप में और फेसबुक ग्रुप में या जहाँ भी जिससे भी आप बात करते हैं इस चैनल को थोड़ा सा और शेयर कर दीजिए। थोड़ा सा चैनल ग्रो करेगा तो अच्छा रहेगा। <laughs> थैंक यू. चलिए अब आगे चलते हैं। अब हम करते हैं प्रमुख उपाधि या उपनाम। साक्षात रसमूर्ति किसे कहा गया है? तो घनानंद जी को। साक्षात रसमूर्ति किसे कहा गया है? घनानंद जी को। अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहते हैं? स्वयंभू। अपभ्रंश का व्यास वाल्मीकि क्यों कहते हैं स्वयंभू जी को? क्योंकि उन्होंने पौमचर्यु राम कथा पर आधारित लिखा। अपभ्रंश का व्यास कहा जाता है पुष्पदंत जी को। मैथिल कोकिल की उपाधि किसे दी गई? विद्यापति जी को। और क्या कहते हैं? मैथिल का सबसे अच्छा कवि भी माना जाता है। भारतीय कोलंबस किसे कहते हैं? राजा राम मोहन राय जी को। सितारे हिंद की उपाधि किसे गई? राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। भारतेंदु प्रज्ञेंदु की उपाधि किसे दी गई है? नाथूराम शर्मा शंकर को। कवि सम्राट किसे कहते हैं? तो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध को। स्वाधीन भारत का इस्पाती दस्तावेज किसे कहते हैं? मुक्तिबोध की कविताओं को स्वाधीन भारत का इस्पाती दस्तावेज कहा जाता है। हिंदी का गीत गोविंद किसे कहते हैं? नंददास की रंज रस मंजरी को, रास पंचाध्यायी को, सॉरी, नंददास की रास पंचाध्यायी को। क्लियर? प्रयोग वार प्रथम प्रयोग किसने किया? आचार्य नंददुलारे वाजपेयी जी ने। हिंदी साहित्य का प्रथम आंचलिक उपन्यास, आंचलिक उपन्यासकार ने ही लिखा, फणीश्वरनाथ रेणु जी का मैला आंचल उन्नीस सौ चौवन, चल चौवन, ठीक है, याद रह जाएगा। हिंदी में प्रथम पत्र साहित्य के लेखक कौन थे? मुंशी राम, यानी कि स्वामी दयानंद जी के पत्रों का उन्होंने संकलन किया, इसलिए मुंशी राम जी। हिंदी के प्रथम रहस्यवादी कवि कबीरदास जी। छायावाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? मुकुटधर पांडे जी ने। और हिंदी की प्रथम महिला आत्मकथा लेखिका कौन थी? जानकी देवी बजाज। उन्होंने क्या लिखा? मेरी जीवन यात्रा। ठीक है, यह क्लियर हो गया। आज के लिए इतने ही क्वेश्चंस। प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी नीचे का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसे ज़रूर देखें और नीचे कमेंट करके मुझे अपनी फीडबैक ज़रूर दे दिया करें ताकि मुझे क्लियर हो जाए आपको समझ आया या आपको पसंद आ रहा है या नहीं, या जो मैटर आप चाहते हैं, जो टॉपिक आपको नहीं मिल रहे हैं उनके लिए भी मुझे प्लीज़ बताइए। Thank you and best of luck.